दोस्तों स्वागत है आप सबका India number one fantasy cricket guru YouTube channel पर। गाइस, जिस पल का हमें पिछले एक साल से इंतजार था, फाइनली वो पल आ चुका है और हम पाकिस्तान से बदला लेने के लिए तैयार हैं। तो यहां पर हम बात करेंगे इस वीडियो में और जानेंगे कि इंडिया कैसे आज पाकिस्तान को हराने वाला है, कौन-कौन से प्लेयर हैं जो आज परफॉर्म करने वाले हैं और साथ ही साथ मेरी और आपकी फैंटेसी की टीम में कौन-कौन से प्लेयर होंगे जो आज आपको इस मैच में ढेर सारा पैसा जिता कर देंगे। अगर आप कुछ भी काम इस वक्त कर रहे हो तो सबसे पहले वो काम साइड में रखो, ये वीडियो पूरा देखो, पता करो कैसे टीम इंडिया जीतेगा और कौन-कौन से प्लेयर हैं जो आपको और मुझे आज जिताने वाले हैं। उम्मीद करता हूं सभी लोग यही जानने के लिए आए तो सभी लोग वीडियो जरूर पूरा देखेंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं मैच के बारे में। लेकिन गाइस आपको पता है अभी टॉस नहीं हुआ है, अभी नहीं पता है कि कौन सी टीम बैटिंग करेगी, कौन सी टीम फील्डिंग करेगी। तो टॉस के बाद जो मैं फाइनल टीम बनाता हूं, जिसके साथ मैं खेलता हूं, जिसके साथ मेरी पूरी एफसीजी फैमिली खेलती है, अगर आपको वो फाइनल टीम चाहिए फ्री में और साथ में पांच लाख रुपए चाहिए फ्री में, तो मेरे भाई ये मेरा Telegram Channel है Fantasy Cricket Guru, सात लाख से ज्यादा लोगों ने ज्वाइन कर रखा है। अगर ज्वाइन नहीं किया है आपने तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाओ लिंक पे क्लिक करके सबसे पहले Telegram Channel ज्वाइन कर लो। ये सबसे जरूरी है आपके लिए, क्योंकि टॉस के बाद यहीं पर आपको टीम मिलेगी और यहीं पर हर मैच में आपको फ्री गिव अवेज मिलेंगे। फिर में पांच लाख रुपए का आपको जीतने का चांस मिल रहा है। तो जाओ लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। और अगर किसी भाई ने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सत्रह लाख लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है। आप किस चीज का इंतजार कर रहे हो? नीचे आपको लिंक, अ, सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, जाओ सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लो। उम्मीद करता हूं कर लिया होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं मैच के बारे में। अब मैच पे बात आई है तो भाई इंडिया को सपोर्ट तो बनता ही है। मैं अपना सपोर्ट दिखा रहा हूं इंडिया को। मैं अभी ये वीडियो बना करके, वीडियो शूट करके अभी दुबई के लिए निकल रहा हूं टीम इंडिया का मैच देखने के लिए, इंडिया को सपोर्ट करने के लिए। तो आप भी अपनी तरह से जिस तरीके से इंडिया को सपोर्ट कर सकते हो कर दीजिएगा। सबसे अच्छा तरीका इंडिया को सपोर्ट करने का, मुझे करने का, नीचे जो आपको लाइक का बटन दिख रहा है उसको दबा दीजिए। आपका एक भी सेकंड खर्चा नहीं होगा, आपका एक भी पैसा नहीं लगेगा, जस्ट आपने क्लिक करना है, मिल गया सपोर्ट। तो सब आप लाइक कर दीजिए और साथ में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी देख सकें, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं मैच के बारे में। अब गाइस मैच की बात आई है तो मेरे भाई My11Circle तो आपको पहले दिख जाता है, एकमात्र इंडिया की फैंटेसी एप्लीकेशन जो आपको एकदम से लग्जरी लाइफ जीने का चांस दे रही है। इस एशिया कप में My11Circle आपको मर्सिडीज ए क्लास गिफ्ट कर रहा है फ्री में, बिना कोई एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट के।
बस आपके फोन में My11Circle ऐप होना चाहिए। तो अगर आपने My11Circle ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो अभी एशिया कप की शुरुआत है, आपके पास पूरा पूरा चांस है मर्सिडीज जीतने का। अभी के अभी आप जाओ डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में लिंक से जाकर My11Circle ऐप डाउनलोड करो और उसके बाद खेलना स्टार्ट कर दो। अब मेरे लिंक से डाउनलोड करने के फायदे क्या हैं? आपको डाउनलोड करने पे 1500 का फ्री बोनस मिलेगा, पहले deposit पे 20% एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। मतलब अगर आप 1000 deposit कर रहे हो तो आपको 1200 मिलेंगे, 200 फ्री में। साथ में आपको लीडर बोर्ड में मर्सिडीज एक क्लास तो मिली रही है और यहाँ पर आपको हर दिन रोजाना एक महिंद्रा थार जीतने का भी चांस मिलता है। हो सकता है किस्मत आपका इंतजार कर रही हो कि कब ये भाई My11Circle ऐप डाउनलोड करेगा और कब महिंद्रा थार आपको मिलने वाली है। तो जाओ पहले डाउनलोड करो, उसके बाद फिर आगे वीडियो देख लेना। तो चलिए बात कर लेते हैं मैच के बारे में। अब गाइस मैच की अगर हम बात करें तो मैच एक बार फिर से दुबई में खेला जाएगा, जहां पर पहला मैच श्रीलंका और अफगानिस्तान के बीच में खेला जा रहा है। अब इस ग्राउंड के वेदर की बात करूं तो अभी मैं 3 दिन पहले दुबई से आया हूं। इस वक्त जो दुबई में गर्मी पड़ रही है, मेरे हिसाब से इतनी गर्मी दुबई में पूरे साल में कभी भी नहीं पड़ती। बहुत गर्मी है, वेदर एकदम क्लियर होगा, बारिश के कोई चांस नहीं होंगे। बाकी बात करें यहाँ पर पिच की, तो पिच बैटिंग फ्रेंडली है। आपने वर्ल्ड कप के फाइनल मैचेस में देखा होगा और अभी जो फर्स्ट मैच खेला जा रहा है उसमें भी देख लो कैसी पिच है, कितना मतलब स्कोर बन रहा है, पेसर्स को क्या मिल रहा है, स्पिनर्स को क्या मिल रहा है। बाकी मेरे हिसाब से जो रिसेंट के मैचेस हैं वो प-, प-, आपके वर्ल्ड कप के थे। वर्ल्ड कप में अच्छा खासा स्कोर बना था और चेज करने वाली टीम ने ठीक ठाक मैच भी जीते थे। थोड़ा सा इनिशियल मैचेस है तो पेसर्स को हेल्प मिलेगी, ये चीज़ आप याद रखिएगा। अब गाइस बात करें हम यहाँ पर जो लास्ट के मैचेस खेले गए हैं, 76 में से 36 मैच बैटिंग वाली टीम ने और 39 चेज करने वाली टीम ने जीते हैं। हालांकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में 13 में से 12 मैच चेज वाली टीम ने जीते थे। मतलब यहाँ पर कोई भी टीम जो टॉस जीतेगी वो फील्डिंग करना चाहेगी। अब आगे हम देख लेते हैं यहाँ पर आपका जो रिसेंट के 4 मैच खेले गए हैं, इसमें मैंने अभी जो खेला जा रहा है अफगानिस्तान वर्सेस श्रीलंका, उस मैच को ऐड नहीं किया है। आप देख सकते हो ये फाइनल मैच है वर्ल्ड कप का, ये सेमीफाइनल है। दोनों में बड़े-बड़े स्कोर बने 170 प्लस और दोनों में चेज करने वाली टीम ने मैच आसानी के साथ जीत लिया। मान लो अच्छा स्कोर बन रहा है और यहाँ पर चेज करने वाली टीम को बेनिफिट मिल रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी वो फील्डिंग करना चाहेगी और पेसर्स को थोड़ा सा एक्स्ट्रा यहाँ पर हेल्प मिल रही है। यहाँ पर देख सकते हो 5 मैच पहली इनिंग में पेसर्स को मिले हैं और टोटल मतलब दोनों इनिंग्स में, और स्पिनर्स को सिर्फ एक ही मिला है। अब बात करें हेड टू हेड की, तो दोनों ही टीम्स के बीच में 9 मैच खेले गए, इंडिया ने 6 जीते हैं, पाकिस्तान ने 2 जीते हैं और ये आंकड़ा 7 होने वाला है 6 की जगह पर। रिसेंट के 4 मैच आप देखोगे तो, अ, लास्ट मैच पाकिस्तान ने जीता है, बाकी उसके अलावा आपको लगातार इंडिया जीतते हुए दिख रही है। अब आगे आप देखिए दोनों ही टीम्स के बीच में इस ग्राउंड पर सिर्फ एक मैच खेला गया है और अनफॉर्चुनेटली वो पाकिस्तान ने जीता है जो अभी वर्ल्ड कप में खेला गया था। बट आज चीज़ें चेंज होने वाली हैं। अब गाइस बात करें जो लास्ट के 4 मैच खेले गए हैं दोनों टीम्स के बीच में, एक चीज़ आप देखिएगा, नोटिस करिएगा, ये मैच इंडिया ने जीता, ये इंडिया ने जीता, ये इंडिया ने जीता और लास्ट मैच पाकिस्तान ने जीता। बट एक चीज़ चारों मैचों में कॉमन है कि जो टीम फील्डिंग कर रही है वो मैच जीत रही है।
चारों ही मैच चेज करने वाली टीम ने जीते हैं। तो ये चीज़ याद रखिएगा, कोई भी टीम टॉस जीतेगी उसको हर जगह चेज करने में फ़ायदा मिल रहा है। अब गाइस बात करें प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस की, तो लास्ट मैच जो खेला गया बाबर ने और रिजवान ने पाकिस्तान की तरफ से रन बनाए, शादाब और रऊफ को एक एक विकेट मिला। बाकी इस मैच में और इस मैच में जो प्लेयर पाकिस्तान के लिए खेले थे वो आज एक भी इस मैच के स्क्वाड में नहीं है, ठीक है। इंडिया की तरफ से विराट कोहली चाहे कितने भी खराब फॉर्म में हो, बट जब पाकिस्तान के अगेंस्ट आते हैं तो ये रन बनाना स्टार्ट कर देते हैं। आप देखिए चार मैच चारों में विराट कोहली आपको रन बनाते हुए दिख रहे हैं। बॉलिंग में आपको जडेजा ठीक ठाक परफॉर्म करते हुए दिखेंगे, हर मैच में इन्होंने विकेट निकाला है पाकिस्तान के अगेंस्ट। हार्दिक पांड्या भी ठीक ठाक बॉलिंग कराते हैं और पाकिस्तान के अगेंस्ट विकेट निकालते हैं। तो हार्दिक कोहली और जडेजा ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं जो रिसेंट इंडिया का स्क्वाड है उसमें पाकिस्तान के अगेंस्ट। रोहित शर्मा, आपको यहाँ पर रोहित शर्मा 24 बनाते हुए दिख रहे हैं, हालांकि रोहित शर्मा सबसे खराब खेलते हैं पाकिस्तान के अगेंस्ट। आपको रिसेंट के मैचेस दिखाऊंगा, रोहित शर्मा कुछ नहीं कर पाते पाकिस्तान के अगेंस्ट, ठीक है। तो ये प्लेयर हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे पाकिस्तान के अगेंस्ट। अब गाइस आगे हम यहाँ पर देख लेते हैं मैच प्रिडिक्शन, आपके हिसाब से कौन सी टीम मैच जीतेगी? भाई मैं तो मान रहा हूँ इंडिया इस मैच को एक तरफा जीतने वाली है। आपको क्या लग रहा है आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, और जो आपको लग रहा है उसी के अकॉर्डिंग टीम बनाइएगा। मैं आपको यहाँ पर प्लेइंग इलेवन दिखा देता हूँ और प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस दिखा देता हूँ और आपको बता देता हूँ कि क्यों इंडिया इस मैच को जीतेगा। देखिए इंडिया की प्लेइंग इलेवन आपके रोहित शर्मा, लोकेश राहुल, विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव, ऋषभ पंत, हार्दिक पांड्या। दिनेश कार्तिक पे मुझे डाउट है, इनकी जगह पर हुडा को खिलाया जा सकता है और इंडिया एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ जा सकती है। अभी इंडिया के पास सिर्फ चार बॉलर्स हैं, पांचवा बॉलर इनका हार्दिक पांड्या है। तो थोड़ा सा मेरे हिसाब से दिनेश कार्तिक की जगह पर ये या तो दीपक हुड्डा के साथ जाएंगे या आवेश खान को ले सकते हैं, क्योंकि बैटिंग लाइनअप इनकी रविंद्र जडेजा तक है, बहुत लंबी बैटिंग लाइनअप है, तो मैं नहीं चाहता कि इंडिया एक कम बॉलर के साथ जाए। तो दिनेश कार्तिक की जगह पर आप या तो दीपक को खिलाइए, अच्छे फिनिशर हैं, अच्छी बैटिंग करते हैं और पार्ट टाइम बॉलिंग भी करा लेते हैं, या फिर आवेश खान या किसी बॉलर को खिला लीजिएगा, ठीक है। अब गाइस इंडिया की प्लेइंग इलेवन देखिए आप, क्या आपको कहीं से भी लगता है कि इंडिया इस मैच में पाकिस्तान से हार जाएगा? रोहित शर्मा, लोकेश राहुल, विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव, ऋषभ पंत, हार्दिक पांड्या, किस किस को आउट करोगे? लास्ट मैच था उसमें अनफॉर्चुनेटली शाहीन अफरीदी एक अच्छे बॉलर हैं, left arm fast medium bowler हैं, इंडिया को थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, इसकी वजह से टॉप ऑर्डर आउट हो गया था। बट आज तो वो भी नहीं है, लेफ्ट आर्म पेसर भी नहीं है, तो कौन आउट करेगा? मेरे हिसाब से तो एक आसानी के साथ जैसे इंडिया जीतती आई है पाकिस्तान से, वैसे इस मैच को जीतने वाली है, ठीक है। बॉलिंग आप देखिए, भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह, क्या गजब का परफॉर्मेंस होता है अर्शदीप का इस ग्राउंड पर, मैं आपको आगे दिखाऊंगा। चहल किस तरीके से फॉर्म में है, तो हर एक प्लेयर आप देखोगे कहीं भी पाकिस्तान आसपास नहीं है इंडिया के, ठीक है। तो इस टीम में से सबसे पहले मैं आपको बता दूं आपके मतलब की चीज़ कि इस टीम में से कौन कौन से प्लेयर हैं जो डेथ में बॉलिंग कराएंगे। आपके अर्शदीप, इनके साथ भुवनेश्वर और इनका साथ निभाएंगे हार्दिक पांड्या, अगर कोई एक्स्ट्रा पेसर नहीं खेलता है तब। आपके स्पिनर्स में चहल और जडेजा बॉलिंग करेंगे, ये लगभग पांच बॉलर हैं, अगर यही खेलेंगे तो पांचों के पांचों चार चार ओवर डालने वाले हैं। अगर कार्तिक की जगह पर हुड्डा को खिलाया गया तो एक आधी ओवर आपके हार्दिक पांड्या कट सकता है। तो ये होगी आपके बॉलिंग की बात। अब बैटिंग की बात करूं तो आप यहाँ पर देखिए लोकेश राहुल ओपनिंग करेंगे और जो लास्ट के इन्होंने मैच के लिए बहुत अच्छी फॉर्म में थे, विराट कोहली कितने भी खराब फॉर्म में हो और पाकिस्तान के अगेंस्ट आते रन बनाते हैं। सूर्य कुमार यादव अगर टीम पहले बैटिंग करेगी तो आप सूर्य को ट्राई करिएगा, अगर टीम बाद में बैटिंग करे तो आप स्मॉल लीग में ड्रॉप करके रोहित शर्मा को ले सकते हो। मैं जो इस टीम में से अपनी फैंटेसी की टीम में लेने वाला हूँ उसमें लोकेश राहुल होंगे, विराट कोहली होंगे, हार्दिक पांड्या होंगे और अर्शदीप होंगे, चहल होंगे। ये पांच प्लेयर मेरे कंफर्म है। छठवां प्लेयर मैं भुवनेश्वर को ले सकता हूँ या छठवां प्लेयर मैं रोहित शर्मा को ले सकता हूँ या फिर सूर्य कुमार यादव को ले सकता हूँ। जो भी होगा मेरा छठवां प्लेयर मैं आपको Telegram पर टॉस के टाइम पर बता दूंगा। तो इसलिए बोल रहा हूँ Telegram ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब गाइस आगे मैं यहाँ पर आपको प्लेयर वाइज दिखा देता हूँ क्यों मैं थोड़ा सा रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव को लेकर के झिझक रहा हूँ, ठीक है। ऋषभ पंत रिसेंट फॉर्म काफी अच्छा है, आप ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो, बट थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर इनका डाउन आ जाता है। रोहित शर्मा आप देखिए रिसेंट फॉर्म ठीक है, बाकी पाकिस्तान के अगेंस्ट में ये बंदा रन नहीं बना पाता। पिछले छह मैचों में सिर्फ एक मैच में चौबीस बनाया है, पूरे तरीके से फ्लॉप चल रहा है पाकिस्तान के अगेंस्ट। अब चूंकि पाकिस्तान का बॉलिंग अटैक वो नहीं है तो हो सकता है आज उस चीज़ का फ़ायदा उठा करके रोहित शर्मा अच्छा खासा स्कोर कर दे, क्योंकि आमिर भी नहीं है और आपके शाहीन अफरीदी भी नहीं है और कोई तीसरा लेफ्ट आर्म पेसर नहीं है, ठीक है। तो इसलिए मैं अगर इंडिया चेस करेगी या फिर बैटिंग भी करती है तो मैं रोहित शर्मा को टीम में ले सकता हूँ। इस ग्राउंड पर रोहित शर्मा के रिसेंट के मैचेस काफ़ी अच्छे हैं, तो ये भी आपके लिए एक अच्छा एक प्लस पॉइंट है। विराट कोहली रिसेंट फॉर्म काफ़ी ख़राब, दो मैच लगातार फ्लॉप, बट पाकिस्तान के अगेंस्ट जलवा होता है बंदे का और इसलिए मैं इनको टीम में लेने वाला हूँ। और शायद कैप्टन वाइस कैप्टन मेरी दो ही चॉइस होंगी, विराट और लोकेश राहुल। सूर्य कुमार यादव रिसेंट फॉर्म ठीक है, पाकिस्तान के अगेंस्ट एक ही मैच खेला। सूर्य कुमार यादव का इस ग्राउंड पर कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है पिछले चार पांच मैचों में, तो इस चीज को देखते हुए आप सूर्या पर रोहित शर्मा को प्रीफर कर सकते हो। लोकेश राहुल रिसेंट फॉर्म काफी अच्छा है और इस ग्राउंड पर इनका जलवा रहा है, लगातार हाफ सेंचुरीज मारते आए हैं, तो इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस होंगी। अब आगे देखिए आपके जडेजा हैं, आपके हार्दिक पांड्या हैं। हार्दिक पांड्या आपको तो नो डाउट लेना ही होगा, बैल और बॉल दोनों से आपको पॉइंट देते हैं। रविंद्र जडेजा इस वक्त अच्छा कर रहे हैं, बॉलिंग से भी बैटिंग से भी, और इस ग्राउंड पर तीन तीन विकेट निकाले हैं रोहित शर्मा जडेजा ने। दीपक हुड्डा ठीक ठाक कर रहे हैं बैटिंग से और बॉलिंग में चांस मिलता है तो आपको करके देंगे, बट इस ग्राउंड पर ये पूरी तरीके से फ्लॉप है लास्ट के तीन मैचों में। तो ये चीज़ याद रखिएगा, आप ग्रैंड लीग में तो ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में मत लीजिएगा अगर खेलते हैं तो। चहल ठीक ठाक इनका बहुत अच्छा फॉर्म रहा है और इस ग्राउंड पर काफ़ी अच्छा रहा है, पाकिस्तान के अगेंस्ट पहली बार खेलेंगे। अश्विन उतना अच्छा फॉर्म है नहीं और इस ग्राउंड पर हालांकि लास्ट मैच में तीन विकेट मिले थे, बाकी पाकिस्तान के अगेंस्ट लगातार फ्लॉप साबित हुए अश्विन, तो मेरे हिसाब से अश्विन को तो जगह मिलेगी नहीं। Bhuvneshwar Kumar recent form average है और इस ग्राउंड पर थोड़ा भी एवरेज है, बाकी पाकिस्तान के अगेंस्ट उन्होंने ठीक ठाक विकेट निकाले हैं तो आप ट्राई कर सकते हो। बाकी मैं भुवनेश्वर को इसलिए प्रीफर नहीं कर रहा क्योंकि पाकिस्तान का जो टॉप ऑर्डर है, उनके जो ओपनर्स हैं थोड़े से मजबूत हैं, तो इनको विकेट मिलने के चांस थोड़े से कम है। अगर ये ओपनर्स में से किसी एक को ले जाता है तो फिर इनके दो तीन विकेट पक्के हैं।
अर्शदीप है, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है और इस ग्राउंड पर अर्शदीप का जलवा है। दो विकेट, तीन विकेट, पांच विकेट, तीन विकेट, ये आईपीएल में इन्होंने विकेट निकाले हैं इस ग्राउंड पर, तो उस चीज़ का इनको बेनिफिट मिलने वाला है। आवेश खान रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा नहीं है और इस ग्राउंड पर भी बहुत ख़राब रहा है आवेश खान। रवि बिश्नोई इस वक्त बहुत अच्छे फॉर्म में है और इस ग्राउंड पर भी इन्होंने विकेट निकाले हैं, तो बिश्नोई अगर खेलते हैं तो आपके लिए एक अच्छे पिक हो सकता है स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में। अब गाइस पाकिस्तान की Playing11 की बात करें तो ये टीम आपको ऑन पेपर्स कहीं ना कहीं कमज़ोर नजर आ रही है, जिसकी वजह से मैं कह रहा हूँ कि आसानी के साथ हार जाएगी। आपके बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ओपनिंग करेंगे और ये दो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है इस टीम के। फ़खर जमान ये हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर हैं, या तो मारेंगे या तो आउट होंगे। हैदर अली कभी मैंने इनको अच्छा खेलते हुए नहीं देखा। आसिफ अली आठ दस बॉल खेल सकते हैं, उसके आगे अगर इनको लंबी पारी खेलने के लिए बोला गया तो फ्लॉप। खुशदिल शाह इनको ज़्यादा कुछ एक्सपीरियंस है नहीं, ये प्रेशर में कभी काम कर ही नहीं सकते। मोहम्मद नवाज ठीक है, बॉलिंग अच्छी कर लेते हैं, बाकी बैटिंग से आप उम्मीद नहीं करें तो ज़्यादा अच्छा है। शादाब खान काम आने पे बैटिंग कर लेते हैं, बॉलिंग तो अच्छी करते ही हैं। बाकी आप देखोगे तो वैसा कोई मैच जिताऊ प्लेयर नहीं है बाबर और रिजवान के अलावा। जैसे इंडिया की टीम में आपको मतलब एक तरफ से सारे प्लेयर इंपॉर्टेंट दिख रहे थे, वहां पर आपको पाकिस्तान टीम काफ़ी कमज़ोर नजर आ रही है। बॉलिंग में आप देखिए नसीम शाह, मोहम्मद हसनैन, नए नए चेहरे हैं, तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं ये टीम भले ही कितने दावे कर ले जीतने के, बट मेरे हिसाब से कमज़ोर नजर आ रही है। अब गाइस बात करें इस टीम में से आपकी फैंटेसी की टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे। देखिए ये दो प्लेयर आपने लेने हैं स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में आप चाहो तो रिजवान को ड्रॉप कर सकते हो। उसके बाद आप शादाब खान को आप लोगे, शादाब खान बैट और बॉल दोनों से कहीं ना कहीं पॉइंट देके जाएंगे और शादाब खान को प्रमोट किया जाएगा बैटिंग में, शायद मेरे हिसाब से चौथे नंबर या पांचवें नंबर पर बैटिंग करेंगे। नसीम शाह, हसनैन और रऊफ। रऊफ एक एक्सपीरियंस बॉलर हैं और डेथ में बॉलिंग कराएंगे तो मैं रऊफ के साथ जाऊंगा। ये मेरे चार प्लेयर होंगे इस टीम में से। आप पांचवें प्लेयर के लिए फ़खर के साथ जा सकते हो या फिर अगर ये टीम पहले बॉलिंग कराती है तो आप नवाज या फिर बॉलर्स में से किसी एक को ले सकते हो। तो जो भी होगा मैं आपको Telegram पर बता दूंगा। तो गाइस ये होगी बात पाकिस्तान की Playing11 की। अब इसमें देखिए प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस, रिजवान काफ़ी अच्छा रिसेंट का रहा है और इंडिया के अगेंस्ट एक मैच में अच्छा किया है, इस ग्राउंड पर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। बाबर आजम रिसेंट में लास्ट मैच में छियासठ बनाए थे ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, लास्ट मैच में इंडिया के अड़सठ बनाए थे और इस ग्राउंड पर लगातार हाफ सेंचुरीज मारते हुए आ रहे हैं। आसिफ अली फिनिशर हैं, ज़्यादा आप उम्मीद मत करिएगा, अगर आठ आठ दस बॉल खेल ली इन्होंने तो आपको पच्चीस तीस बना के देके चले जाएंगे। खुशदिल शाह है और उसके बाद आपके हैदर अली है, हैदर अली का रिसेंट फॉर्म काफ़ी ख़राब रहा है तो हैदर अली इसलिए मैं थोड़ा सा इनको इंपॉर्टेंट नहीं मानता हूँ। खुशदिल शाह आपको एज एन ऑलराउंडर कुछ एक आधे ओवर करके देंगे, बाकी बैटिंग में आपको शायद उतने ज़्यादा अच्छा कंसिस्टेंटली परफॉर्म करके ना दे पाएँ। अब इस ग्राउंड पर देखिए ये फ्लॉप, हैदर को एक्सपीरियंस नहीं है। बाकी जो चार प्लेयर हैं रिजवान, बाबर, आसिफ और आपके फ़खर, चारों का जलवा होता है। तो इस चीज़ का अगर पाकिस्तान को बेनिफिट मिल गया तो मिल गया, अदरवाइज और कोई चीज़ आपको दिखती नहीं है। Shadab Khan recent form bat और बॉल दोनों से काफ़ी अच्छा है टी ट्वेंटी लास्ट में, इस ग्राउंड पर इन्होंने दबा के विकेट निकाले हैं। मोहम्मद नवाज आप देखिए रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है पीएसएल में और इस ग्राउंड पर इनको भी काफ़ी अच्छे विकेट मिले हैं। इफ्तिखार अहमद शायद खेलेंगे नहीं। नसीम शाह लास्ट के टी ट्वेंटी ब्लास्ट के तीन मैचों में पाँच विकेट निकाले हैं, इस ग्राउंड पर पहली बार खेलेंगे। हारिस रऊफ थोड़ा सा मतलब इनको ज़्यादा विकेट मिल नहीं रहे इस ग्राउंड पर भी, रिसेंट में भी और इंडिया के अगेंस्ट भी एक ही विकेट मिला है। उसके बाद आपके हसन अली हैं, इनको शामिल किया गया है अभी मोहम्मद वसीम जूनियर की जगह पर। बहुत ख़राब फॉर्म से जूझ रहे हैं, हालांकि इस ग्राउंड पर इनको ठीक ठाक विकेट मिले हैं और इंडिया के अगेंस्ट भी लास्ट में दो विकेट मिले थे। उस्मान कादिर, हसनैन, हसनैन आप देखिए ये खेल सकते हैं आपके नसीम शाह की जगह पर। नसीम शाह की जगह पर या तो माफ़ कीजिएगा हसनैन नहीं, आपके हसन अली और शाहनवाज दहानी, इनमें से कोई खेल सकता है नसीम शाह की जगह पर। और जो भी खेलेगा आप देख लीजिएगा दोनों का परफॉर्मेंस, शाहनवाज दहानी का तो ठीक है फिर भी, बाकी हसन अली पूरी तरीके से आउट ऑफ फॉर्म है। इनको सिर्फ एक चीज़ का बेनिफिट मिल सकता है एक्सपीरियंस का, जिसकी वजह से इनको प्लेइंग इलेवन में जगह मिल सकती है। तो ये हो गई पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन। अब एक एक प्लेयर का आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों टीम इंडिया की टीम आपको भारी दिख रही है, क्यों टीम इंडिया इस मैच को जीतने वाली है, और फिर किस टीम की तरफ से आपने अपनी फैंटेसी की टीम में प्लेयर लेने, कौन कौन लेने, जिससे आप आसानी के साथ जीत जाओगे। अब आ गया आपका फ्री गिव क्वेश्चन कि भाई आपको पता है मैं आपसे वीडियो में दो सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर आप मेरे दोनों क्वेश्चन का सही सही आंसर दे देते हो या तुक्का भी सही मार देते हो तो आपको फ्री में फिफ्टी थाउजेंड मिलते हैं। पहला क्वेश्चन है कि आज आपके विराट कोहली जो कि आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, पाकिस्तान के अगेंस्ट कितने पॉइंट देंगे My11Circle पे? वही My11Circle जो आपको मर्सिडीज ए क्लास दे रहा है फ्री में। तो आप जाओ कमेंट सेक्शन में, पहले ये हैशटैग यूज करो India versus Pak Dream11, Pak versus India Dream11, उसके बाद बताओ कि विराट कोहली My11Circle पे कितने पॉइंट देंगे, उनको आउट कौन करेगा और इस मैच में मैन ऑफ द मैच कौन होगा। अगर आपका सही प्रिडिक्शन हुआ, सही तुक्का हुआ तो आपको फ्री में फिफ्टी थाउजेंड मिलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं मेरी टीम के बारे में जो इस वक्त मैंने My11Circle पर बनाई है। विकेट कीपर रिजवान और के एल राहुल, आप चाहो तो पंत को भी ट्राई कर सकते हो। बैटिंग में विराट कोहली, रोहित शर्मा, सूर्यकुमार यादव, बाबर आजम। मैं शायद सूर्या को ड्रॉप करूंगा, किसके लिए ड्रॉप करूंगा वो आपको टॉस के टाइम पे टेलीग्राम पे पता चलेगा। ऑलराउंडर में शादाब खान है, हार्दिक पांड्या है, बॉलिंग में चहल है, अर्शदीप है, हारिस रऊफ है। यहाँ पर आप ले सकते हो फ़खर ज़मान को सूर्या की जगह पर, आप ले सकते हो भुवनेश्वर कुमार को, या फिर आप ले सकते हो यहाँ पर आ, पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद नवाज़ या किसी एक एक्स्ट्रा बॉलर को, या फिर जडेजा। तो जो भी होगा मेरी टीम में फाइनल ग्यारहवां प्लेयर मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। तो जिस भाई ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, जाओ डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक से जाकर ज्वाइन कर लो। और अगर आपको मर्सिडीज़ ए क्लास चाहिए तो उसके लिए सिंपल My11Circle आपको डाउनलोड करना होगा। डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में लिंक है, जाकर डाउनलोड कर लीजिए, फ्री में पंद्रह सौ का बोनस मिलेगा। और अगर आप लीडर बोर्ड में टॉप करेंगे तो आपको मर्सिडीज़ मिलने वाली है। तो चलिए मिलते हैं टेलीग्राम पर, बेस्ट ऑफ लक।